आज मैं बनाने जा रही हूं हल्वा फिश फ्राइड तो यहां पर देखिए मैंने हल्वा मच्छी को अच्छे से वाश करके ले ली हूं और अब हम इसका मैरिनेशन कर देंगे मैरिनेशन करने के लिए मैंने इसमें एक टीस्पून रचिली पॉडर एड़ की हूं एक टीस्पून हल्दी पॉडर देर टीस्पून जीरा पॉडर नमक स्वाद अनुसार एक टीस्पून गारलिक पेस्ट डाली हूं मैंने दो से तीन टीस्पून कॉन्फराड डालेंगे हम और 2 टी स्पून लेमन जूस डालेंगे इस अब डाल कर हम इसे अच्छे से मैरिनेट कर लेंगे मिक्स करके अच्छे से रख देंगे तकरीबन 20 मिनिट के लिए मैं इसे मैरिनेट करूँगी मिक्स करके मैं इसको आपको फिर एक बार बताती हूँ किस तरीके से होगा तो यहां पे देखिए मैंने मच्छी को अच्छे से मैरिनेट कर ली हूँ अब इस मसाले को लगाने के बाद हम इसे तकरीबन 20 मिनट अच्छे से मैरिनेट होने देंगे उसके बाद मैं आपको आगे बताती हूँ तो देखिए मैरिनेशन करके 20 मिनिट हो गए है अब हम फिश को फ्राइ कर लेंगे तो देखिए यहाँ पे मैंने पैन रख दी हूँ और इसमें मैंने ओयल दाल दी हूँ तकरीबन 4 टेबल स्पून शैलो फ्राइ करेंगे हम मच्छी को अइल एक बार अच्छे से गरम हो जाए तो हम इसमें फिश को छोड़ देँगे तलने के लिए मैं आपको दिखाती हूँ तो गाइस देखिए मैंने मच्छी के पीसेस दाल दी हूँ गरम हो गया था अब मैं ऐसे गैस का फ्लिम फास्ट ही रख्यू मैंने थोड़ा एक तरफ से अच्छा थोड़ा सा क्रिस्पी कोटिंग होने दूँगी हो जाए तो फिर मैं पलट दूँगी तो देखिए फिश को मैंने पलट दिया अब मैं दूसरी तरफ से भी अच्छे से से कुक कर लूँगी ऐसे ही मैं बच्चे वे फिश भी फ्राइ कर लूँगी और फ्राइ करके सारा तैयार होने के बाद मैं आपको उसकी फाइनल प्लेटिंग दिखाती हूँ तो गाइस देखिए हमारा हलवा फिश फ्राइ बनके तैयार हो चुका है इसका लोग कितना अमेजिंग लग रहा है और ट्रस्ट मी गाइस टेस्ट में भी यह उतना ही अमेजिंग था मेरे घर में सबको बहुत पसंद आया था यह नए स्टाइल से मैंने फ्राइ फिश बनाई थी तो आप इस रेसिपी को जरूर ट्राइ करना और आप मुझे से शेर करना कि आपकी फैमिली को यह रेसिपी कैसी लगी और आपको मेरी रेसिपी पसंद आई हो तो मेरी रेसिपी को लाइक, शेर और सब्सक्राइब जरूर करना जादे से जादा मेरी रेसिपी को शेर करना और हाँ मुझे दुआओं में जरूर याद रखना और मेरे चैनल को देखने के लिए बहुत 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 थैंक्यू आप सब का यूट्यूब फैमिली का इसी तरह से आप मुझे सपोर्ट करते रहे थैंक्यू सो माच